नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। मैं हूं तृप्ति। पोर्नोग्राफी केस में गिरफ्तार shilpa shetty के पति राज कुंद्रा की जांच जैसे जैसे आगे बढ़ रही है, वैसे वैसे shilpa shetty की मुसीबतें बढ़ती जा रही हैं। एक तरफ तो shilpa shetty कानून के शिकंजे में फंसने से बच रही हैं, वहीं दूसरी तरफ वो एक ऐसे धर्म संकट में फंस गई हैं जिसमें एक तरफ शौहर है तो दूसरी तरफ शोहरत, एक तरफ राज कुंद्रा का बदनाम राजपाट है तो दूसरी तरफ मीडिया में इमेज का सवाल है। क्योंकि पति के बचाव में दिए गए Shilpa के बयान राज कुंद्रा की हरकतों से एकदम उलट हैं। इधर Shilpa ने कहा कि मेरा पति निर्दोष है और उधर पुलिस ने खुफिया अलमारी से राज के गुनहगार होने के सबूत खोद निकाले। इधर Shilpa ने कहा मेरा पति सिर्फ एरोटिका बना रहा था और उधर पुलिस ने राज कुंद्रा के ऑफिस से न सिर्फ पॉर्न वीडियो बल्कि आने वाली फिल्मों की स्क्रिप्ट तक जब्त कर ली। shilpa shetty ने कहा कि उन्हें पता ही नहीं था कि हॉटशॉट में पॉर्न कंटेंट होता है, तो पुलिस ने उन वीडियो से Shilpa और राज के जॉइंट अकाउंट की कमाई खंगालनी शुरू कर दी। अब shilpa shetty पुलिस के रडार पर हैं और उनके फोन की क्लोनिंग करके जांच की जा रही है। उनकी प्रॉपर्टी और इन्वेस्टमेंट का ब्यौरा निकाला जा रहा है। वैसे shilpa shetty के खुद के कई बिजनेस हैं, जैसे योगा डीवीडी उन्होंने निकाली थी, YouTube, cooking channel, fitness app, restaurant और क्लोथिंग लाइन वगैरह, जिनसे वो मोटी कमाई करती हैं। और इसके अलावा अपने पति राज कुंद्रा की नौ कंपनियों में वो डायरेक्टर भी हैं। और यही वजह है कि राज कुंद्रा की गिरफ्तारी के बाद shilpa shetty को भी इस मामले में शक की नजर से देखा जा रहा है। कुल मिलाकर राज कुंद्रा के काले कारनामों से shilpa shetty की इमेज पर कालिख पुत गई है। बताया जा रहा है कि इस पूरे स्कैंडल की वजह से Shilpa को व्यावसायिक तौर पर बड़ा झटका पहुंचा है। उनके हाथ से कई बड़े ब्रांड्स, विज्ञापन और प्रोडक्ट प्रमोशन असाइनमेंट्स निकल गए हैं। साथ ही जिस डांस रियलिटी शो की वो जज थी, वो भी इस कंट्रोवर्सी के चलते उन्हें शो से अलग कर सकते हैं, क्योंकि ग्लैमर वर्ल्ड में इमेज ही आपको बना सकती है और इमेज के चलते ही आपके बने काम बिगड़ जाते हैं। क्योंकि जनता के दिलों में जगह बनाने के लिए इमेज का अच्छा होना जरूरी है, भले ही पर्दे के पीछे आपका किरदार कुछ भी हो। और बॉलीवुड में इज्जत जाने से डर नहीं लगता साहब, पैसा जाने से लगता है। कोई भी बॉलीवुड सेलिब्रिटी प्रोफेशनल लॉस को बर्दाश्त नहीं कर पाता। पर्सनल इमेज से इन्हें कोई खास फर्क नहीं पड़ता। जैसे एक आम आदमी को समाज में अपनी इज्जत की परवाह होती है और पैसों से ऊपर वो अपनी इज्जत को रखता है, फिल्म इंडस्ट्री में ठीक इसका उल्टा होता है। इन्हें पैसों की फिक्र पहले होती है और इमेज की फिक्र तभी तक होती है जब तक उसका काम पर असर ना पड़े। shilpa shetty भी उसी फिल्म इंडस्ट्री से आती हैं, जहां माल है तो भोकाल है, वरना सब बेकार है।
यही वजह है कि बॉलीवुड की ज्यादातर बड़ी एक्ट्रेसेस शादी उसी से करती हैं जो पैसे वाला हो। तो Shilpa ने भी राज से शायद इसीलिए शादी की होगी। Shilpa को राज कुंद्रा से महंगे गिफ्ट, लेविश लाइफस्टाइल सब कुछ मिला, लेकिन बदले में राज कुंद्रा को भी shilpa shetty की वजह से पहचान मिली। सोचिए अगर राज कुंद्रा सिर्फ एक बिजनेसमैन होता तो उसे कितने लोग जानते, या उसके जैसे कितने और बिजनेसमैन होंगे जिनके नाम लोगों को याद होंगे। यानी shilpa shetty की वजह से फिल्म इंडस्ट्री में राज कुंद्रा को पहचान मिली, shilpa shetty की वजह से ए लिस्टर सेलिब्रिटीज में राज कुंद्रा को एंट्री मिली। लेकिन अब जो बदनामी हो रही है उसका खामियाजा भी राज कुंद्रा से ज्यादा shilpa shetty को भुगतना पड़ रहा है। और यही वजह है कि crime branch की टीम ने जब Shilpa और राज को आमने सामने बैठाया तो Shilpa फट पड़ी। राज कुंद्रा से उन्होंने पुलिस के सामने ही झगड़ा कर लिया, क्योंकि राज कुंद्रा के ओवर कॉन्फिडेंस ने Shilpa को हम तो डूबेंगे सनम तुमको भी ले डूबेंगे वाली सिचुएशन में डाल दिया। shilpa shetty को लगा था कि पश्मीना शॉल बेचने वाला अगर मिलेनियर बना है तो उसमें दिमाग तो होगा ही, और इसी खूबी पर तो Shilpa के दिल में उन्होंने जगह बनाई थी। लेकिन लालच जब दिमाग पर छाता है तो विनाश ही आता है। आज Shilpa के हालात ये हैं कि ना तो उनके पॉलिटिकल कनेक्शन राज कुंद्रा को जमानत दिलवा पा रहे हैं और ना ही उनकी कंपनियों से मिलने वाले सबूतों को वो छुपा पा रहे हैं, क्योंकि हर किसी की समझ में आ रहा है कि इस गंदे धंधे में बचाव करना अपने पैरों पर ही कुल्हाड़ी मारना होगा। ऊपर से जब मामला गरीब और मजबूर लड़कियों के शोषण से जुड़ा हो तो कोई भी इस केस में मदद करने से पहले कई बार सोचेगा। लेकिन shilpa shetty क्या सोच रही हैं? जाहिर है shilpa shetty की पहली कोशिश तो यही होगी कि वो अपने पति को निर्दोष साबित कर दें। वो ही पति जो पिछले कुछ साल से लगातार सिर्फ और सिर्फ गलत कामों के चलते खबरों में रहा, चाहे आईपीएल टीम की सट्टाबाजी हो, बिटकॉइन स्कैम हो, गोल्ड स्कैम हो, टेक्सटाइल मामले में धोखाधड़ी हो, राज कुंद्रा का नाम लगातार सुनाई दिया है। और खास बात यह है कि इस केस में shilpa shetty बराबर से शामिल रही, लेकिन उनका नाम कभी आरोपियों में नहीं आया, जबकि हर कंपनी और वेंचर में वो राज की पार्टनर रही हैं। लेकिन इस बार पोर्नोग्राफी केस में जिस तरह से धोखाधड़ी का आरोप लगाने वाली लड़कियां सामने आ रही हैं, जिस तरह से पोर्नोग्राफी ऐप्स से राज कुंद्रा का सीधा कनेक्शन साबित हो रहा है और जिस तरह से करोड़ों की कमाई का सट्टेबाजी में इस्तेमाल दिखाई दे रहा है, उससे साफ है कि shilpa shetty के लिए राज कुंद्रा तो दूर खुद को बचाना मुश्किल हो रहा है। अभी तक मुंबई crime branch ने shilpa shetty के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की है, लेकिन जिस तरह से मामला आगे बढ़ रहा है उससे साफ है कि shilpa shetty पर तलवार लटकी हुई है और खुद को बचाने के लिए shilpa shetty किसी भी हद तक जा सकती हैं। तो क्या पुलिस के सामने राज कुंद्रा से झगड़ा करना Shilpa की खुद को बचाने की कोशिश का बस एक हिस्सा था?
वो पूरी तरह से राज कुंद्रा के काली करतूतों से खुद को अनजान बता रही हैं, जबकि राज कुंद्रा की जिस कंपनी से पॉर्न वीडियोस अपलोड होते थे वो पिछले साल तक उसकी डायरेक्टर थी और जब वो डायरेक्टर थी तब भी यही फिल्में उनके पति की प्रोडक्शन में बनती थीं और उसी कंपनी से अपलोड होती थीं जिसकी वो डायरेक्टर रह चुकी हैं। तो Shilpa की इस बात पर भरोसा करना मुश्किल है कि उन्हें कुछ नहीं पता था। अब इस बात को साबित करने के लिए Shilpa क्या करेंगी? जिस तरह से राज कुंद्रा के खिलाफ मजबूत केस बन रहा है और Shilpa पति के कारनामों से पल्ला झाड़ रही हैं, ऐसे में क्या अपनी इमेज बचाने के लिए वो पति से किनारा कर सकती हैं? Shilpa Shetty ने crime branch के सामने जो बयान रिकॉर्ड करवाया है उससे साफ है कि वो अपने लाइफ पार्टनर की बिजनेस पार्टनर जरूर हैं, लेकिन क्राइम पार्टनर साबित होने के लिए तैयार नहीं है। वहीं राज कुंद्रा का ओवर कॉन्फिडेंस इस बार उनकी गृहस्थी में आग लगाने के लिए काफी है। ओवर कॉन्फिडेंस इसलिए कि जब फरवरी में राज कुंद्रा को पता चल गया था कि उनके ऐप्स पर कभी भी कार्रवाई हो सकती है, वो तब भी डरे नहीं। खबर है कि उनके ऑफिस की खुफिया दीवार में बनी अलमारी से जो सबूत मिले हैं वो साफ बताते हैं कि उन्होंने पुलिस या कानून के डर से अपना काम बंद नहीं किया था, बल्कि आने वाले कई महीनों के शूट प्लान्स और स्क्रिप्ट भी तैयार कर ली थी। लेकिन कहते हैं ना कि इंसान प्लान कुछ और करता है और हो कुछ और जाता है। यही हुआ राज कुंद्रा के केस में। करोड़ों कमाकर बीवी को खुश करने की कोशिश में अब कहीं बीवी से ही उन्हें हाथ न धोना पड़ जाए, क्योंकि Shilpa Shetty को अगर खुद को सही साबित करना है तो उन्हें राज कुंद्रा के पोर्नोग्राफी रैकेट से रिश्ता ना होने के सबूत पेश करने होंगे। और अगर राज कुंद्रा के खिलाफ मिले सबूत सही साबित होते हैं तो उन्हें अपनी इमेज बनाए रखने के लिए ही सही, लेकिन उन लड़कियों के साथ खड़ा होना पड़ेगा जो राज कुंद्रा की वजह से पोर्नोग्राफी का शिकार बनी। क्योंकि अगर वो ऐसा नहीं करती तो बॉलीवुड से नाराज बैठी जनता उन्हें बख्शने वाली नहीं है। वैसे ही फिल्म इंडस्ट्री के लोगों के दिन सुशांत सिंह राजपूत के जाने के बाद से बेहद खराब चल रहे हैं। जनता उन पर भरोसा नहीं करती, उनकी दोहरी जिंदगी से लोग घृणा करने लगे हैं। अगर Shilpa Shetty को इस बात का एहसास होगा तो उन्हें राज कुंद्रा से अपने रास्ते अलग करने होंगे। तो क्या Shilpa Shetty के पास अब एक यही रास्ता बचा है कि वो राज कुंद्रा से तलाक लेंगी या फिर कोई और रास्ता ढूंढेगी? क्योंकि जैसा कि वो कह रही हैं कि उन्हें कुछ नहीं पता था, तो फिर धोखा तो राज कुंद्रा ने उनको भी दिया है। और अगर उन्हें वाकई सब कुछ सच पता था और वो साथ देती रही तो जल्द ही पति को जेल में कंपनी देंगी। कुल मिलाकर दोनों ही सूरत में Shilpa Shetty अब बुरी तरह से फंस चुकी हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें।